हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल EXAMNITI में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे टॉप 25 gk क्वेश्चंस के बारे में। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए। ये क्वेश्चन सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। तो हम यहाँ पर एक छोटा सा मॉक टेस्ट लेंगे जिसमें हम लोग 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जीएस के। ये पूरी की पूरी एक सीरीज़ है जिसमें हम लोग जीएस के बहुत से क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। ऑलरेडी इससे पहले मैं सात आठ वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। आपको सभी वीडियोज़ का लिंक आई बटन पर मिल जाएगा, तो आप लोग उन वीडियोस को देख सकते हैं। वहाँ पर आप अपना एक छोटा सा मॉक टेस्ट ले सकते हैं। और ये वीडियो डेली आती हैं, तो इसलिए आपको डेली डेली प्रैक्टिस करने के लिए एक अच्छा कंटेंट मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन है उनका जो लेवल है वो काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों। आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि 25 में से आपने कितने का आंसर बिल्कुल सही दिया है। मैक्सिमम लोग आंसर नहीं करते हैं, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कम से कम एक अप्रॉक्सीमेट अनुमान तो बता ही सकते हैं। जैसे आप मान लीजिए भूल गए कि कितने मैंने सही किए हैं या कितने, तो एक अनुमान से आप बता सकते हो कि हाँ चौदह पंद्रह सही हुए हैं या दस बारह सही हो, हो पाएँ। तो थोड़ा सा अनुमान लगा के आप मुझे बताइएगा। इससे आप लोग थोड़ा सा अपना, जब मैं इसकी पूरी की पूरी सीरीज़ के क्वेश्चन सारे एक साथ करवाऊंगा आपको, जिसमें कि हो सकता है कि पाँच सौ छः सौ क्वेश्चन एक साथ हो, काफ़ी लंबे वीडियो बन जाएगी वो। तो उस वक्त आप एक अच्छे से मतलब उस वक्त देख पाएंगे कि जो आपने पढ़ रखा है वो कितना आपका तैयार हो रखा है, क्योंकि एक ही वीडियो में फिर आपको सब चीज़ें मिल जाएंगी। तो यहाँ पर हम लोग पहले छोटे छोटे पार्ट में इसको करेंगे, उसके बाद एक साथ कंबाइन करके मैं आपको ये सभी क्वेश्चन दोबारा फिर से करवाऊंगा, तो वो आपका एक अच्छा खासा रिवीजन हो जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा कि किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की। सहिष्णुता, उदारता और करुणा के इन तीनों के आधार पे किसने राजधर्म की स्थापना की थी, कौन से शासक ने? अशोक, अकबर, रणजीत सिंह या शिवाजी। आप लोग कमेंट करके अपना आंसर ज़रूर दीजिएगा। इसका आंसर मैं बता रहा हूँ, थोड़ा सा जल्दी जल्दी बोलेंगे ताकि आप लोग फटाफट अपना टेस्ट ले सकते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए वाला, यानी कि अशोक ने। आप सभी लोग जानते होंगे कि अशोक ने पहले युद्ध किया कलिंग का, उसके बाद फिर उसका मन बदला और उसके बाद उसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के ऊपर जो है पूरा का पूरा अपना राज चलाया, जिसमें उसने किसी के ऊपर आक्रमण ना करने का भी फैसला किया। किसी को आप सभी को बताओगे कि बौद्ध धर्म उसने अपना अपना लिया था, तो मतलब उसने अहिंसा को पूरी तरीके से त्याग दिया था। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। जो उसने अपना जो प्रथम शिलालेख लिखवाया था, मतलब जो शिलालेख था उसका पहला, उसमें उसने लिखाया था कि सभी मनुष्य मेरी संतान हैं। ठीक है, तो यानी कि वो करुणा के करुणा, उदारता और सहिष्णुता जो है उसमें कूट कूट के भर चुकी थी। तो अशोक इसका सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सेकंड वाला है कि मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य कौन सा था? मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य कौन था, कौन सा था? सातवाहन, पल्लव, चोल या चालुक्य। तो सातवाहन वंश यानी कि ऑप्शन ई वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। ये मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में जो है सबसे शक्तिशाली राज्य, राज जो है राज परिवार हुआ। आप सभी को पता है कि गौतमी पुत्र शातकर्णी और इन सब शासकों के बारे में आपने सुना होगा। तो सातवाहन सातवाहन वंश जो है ये दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य हुआ था मौर्यों के बाद। ठीक है, ऑप्शन ए वाला बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि अजंता और एलोरा की गुफाएं हैं। अजंता और एलोरा की गुफाएं कौन से राज्य में हैं? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या राजस्थान। मैक्सिमम बच्चे इन दो ऑप्शन में कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, अजंता और एलोरा की गुफा महाराष्ट्र में है कि मध्य प्रदेश में है? तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये जो गुफाएं हैं ये महाराष्ट्र में स्थित हैं। ठीक है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में स्थित हैं अजंता एलोरा की गुफाएँ। ओके, सो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना होगा। क्वेश्चन नंबर चौथा है कि मंगोल आक्रमणकारी चंगेज़ खां भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर निम्न में से किसके काल में आया था? मंगोल आक्रमण आक्रमणकारी चंगेज़ खान भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर निम्न में से किसके शासनकाल में आया था? चार ऑप्शन हैं, अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, बलबन या ऐबक। ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक। तो कौन सा इसमें सही हो जाएगा? तो इसमें सही है इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के शासनकाल में जो है मंगोल आक्रमणकारी चंगेज़ खां भारत के उत्तर पश्चिमी सीमा पर आया था। उसने भारत पर आक्रमण नहीं किया था, वो जो है जलालुद्दीन मंगबर्नी का पीछा करते हुए भारत आया था। ठीक है, तो वो मतलब सिंध तक आया था, सिंध नदी तक, उसके बाद फिर वो वापस वहाँ से चला गया था। तो उसने भारत पर आक्रमण नहीं किया था। भारत पर अगर आक्रमण करता वो तो सभी लोग जानते हैं कि जो चंगेज़ खां था वो सबसे आपका एक तरीके से कह कह सकते हैं कि सबसे क्रूर मंगोल शासक उसको कहा जाता है चंगेज़ खां को। उसकी छवि इस तरीके की जो है इतिहास में बनी हुई है। ठीक है, तो उसने भारत के उत्तर पश्चिमी सीमा पर आया वो, उसके बाद वहाँ से वापस चला गया और वो इल्तुतमिश के शासनकाल में आया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पांचवा है कि आगरा नगर की स्थापना निम्न में से किसने की थी? आगरा नगर की स्थापना अकबर ने, सिकंदर लोदी ने, इब्राहिम लोदी ने या बहलोल लोदी ने? सो आगरा नगर की जो स्थापना हुई थी वो सिकंदर लोदी के द्वारा हुई थी 1504 ईस्वी में। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रख सकते हैं, इसको ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। ठीक है, और इसी को जो है मतलब आगरा को ही सिकंदर लोदी ने अपना जो है राजधानी बनाया था। ठीक है, और भूमि मापन के लिए सिकंदर ने सिकंदर गज का जो है उसने प्रयोग किया था। ठीक है, सिकंदर गज का। क्वेश्चन नंबर छठा है कि शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई थी, कब हुई थी शेरशाह सूरी की मृत्यु, सॉरी कहाँ हुई थी शेरशाह सूरी की मृत्यु, कहाँ हुई थी इसमें से ये हमें यहाँ पर से बताना है, ठीक है। शेरशाह सूरी की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो शेरशाह सूरी की जो मृत्यु हुई थी वो कलिंजर के किले में हुई थी, यानी कि ऑप्शन बी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है ये, ठीक है। और कई बार पूछा जाता है कि शेरशाह सूरी का जो मकबरा है वो कहाँ पर है, तो शेरशाह सूरी का जो मकबरा है वो सासाराम में है, जो कि बिहार में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सातवां है कि तालीकोट का युद्ध आ, कब लड़ा गया था? तालीकोट का जो युद्ध था वो कब लड़ा गया था, कौन से सन में लड़ा गया था? तो तालीकोट का युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ पैंसठ में, ऑप्शन बी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। विजयनगर साम्राज्य और बहमनी राज्य के बीच में ये युद्ध हुआ था और इसमें विजयनगर के जो शासक थे सदाशिव राव उस वक्त थे, तो उनकी जो है हार हुई थी इस युद्ध में, तालीकोट का युद्ध में, जो कि बहमनी राज्य और विजयनगर साम्राज्य के बीच में हुआ था। तो विजयनगर साम्राज्य की हार हुई थी इस युद्ध में, ठीक है। कई बार पूछा जाता है तालीकोट का युद्ध किसके मध्य हुआ था, तो यहाँ से ध्यान रखिएगा विजयनगर साम्राज्य और बहमनी राज्य के बीच में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठवां है कि मध्यकाल में सर्वप्रथम भारत से व्यापार संबंध स्थापित किए थे। सबसे पहले भारत से व्यापार संबंध किसने स्थापित किए थे? तो भारत की खोज किसने की थी? वास्को डी गामा ने। वास्को डी गामा कहाँ के रहने वाले थे? तो वास्को डी गामा पुर्तगाल के रहने वाले थे। तो सबसे पहले जो व्यापारिक जो संबंध बनाए थे भारत से वो पुर्तगालियों ने बनाए थे, ठीक है। पुर्तगालियों ने सबसे पहले जो है भारत से आपका व्यापारिक संबंध बनाए थे। उसके बाद पुर्तगालियों के बाद फिर डच आए, डच के बाद अंग्रेज आए, अंग्रेज के बाद फ्रांसीसी लोग आए, ठीक है। तो ये आप यहाँ से याद रख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि भक्ति संस्कृति का भारत में पुनर्जन्म हुआ। भक्ति संस्कृति का भारत में पुनर्जन्म कब हुआ सबसे पहले? वैदिक काल में, दसवीं शताब्दी में, बारहवीं शताब्दी में या पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में? तो भक्ति संस्कृति का जो भारत में पुनर्जन्म हुआ, ठीक है, पुनर्जन्म की यहाँ पर बात की जा रही है, तो ये पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में हुआ था। ये आपका बेसिकली इसकी जो शुरुआत है वो गीता से हुई थी, ठीक है, जो हमारा ग्रंथ है गीता, उससे हुई थी, क्योंकि माना जाता है कि जो गीता है वो साक्षात ईश्वर का दिया हुआ ज्ञान है, ठीक है, उसमें पूरा का पूरा उसी तरीके से लिखा गया है क्योंकि जिस तरह उसमें श्री कृष्ण और अर्जुन का संवाद आपस में है, तो मतलब उसमें जो है साफ साफ भगवान का जो है एक तरीके से गीता को भगवान की बोली माना जाता है, ठीक है। तो गीता की वजह से जो है पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में भारत में पुनर्जन्म हुआ भक्ति संस्कृति का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दसवां है कि नादिर शाह निम्न में से किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? नादिर शाह ने निम्न में से किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी वाला, यानी कि मोहम्मद शाह के शासनकाल में, ठीक है। नादिर शाह ने मोहम्मद शाह के शासनकाल में भारत में आक्रमण किया था, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें है कि निम्न में से किसका आक्रमण, किसका निर्माण अकबर ने करवाया था? अकबर ने किसका निर्माण करवाया था ये हमें बताना है। बुलंद दरवाज़ा, जामा मस्जिद, कुतुब मीनार या कुतुब मीनार या ताजमहल, ठीक है। तो अकबर ने निर्माण करवाया था किस चीज़ का? इसने निर्माण करवाया था बुलंद दरवाज़ा का, ठीक है। जब इसने गुजरात जीत लिया था तो उसकी मतलब याद में जो है इसने स्मारक के तौर पे बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ से याद रख सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारहवें की कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने जहांगीर के दरबार में निम्न में से किसे भेजा था? ईस्ट इंडिया कंपनी ने जहांगीर के दरबार में किसको भेजा था, ठीक है। तो यहाँ पर से जो सही आंसर हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा ऑप्शन डी वाला, यानी कि हॉकिंस को, कैप्टन हॉकिंस जो है उनको भेजा था ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1608 ईस्वी में। आपने सुना होगा कि भारत में जो कै, कैप्टन हॉकिंस के जो नेतृत्व में जो जहाज़ आया था, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी का, उसका नाम क्या था जहाज़ का? हेक्टर, ठीक है। तो हेक्टर जहाज़ को लेकर जो है कैप्टन हॉकिंस आए थे 1608 ईस्वी में, मुग़ल दरबार में आए थे जहांगीर के शासनकाल में। कई बार ये भी पूछा जाता है कि जो आपका कैप्टन हॉकिंस है वो हेक्टर जहाज़ को लेकर मतलब जो है वो किसके दरबार, किस मुग़ल शासक से मिलने आए थे, तो वो जहांगीर से मिलने आए थे, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरहवां है कि पानीपत के तीसरे युद्ध में निम्न में से किसने मराठों को हराया था? पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था उसमें मराठों को हराया था, तो आपको बताना है कि किसने हराया था। तो पानीपत का बेसिकली जो तीसरा युद्ध था वो हुआ था 1761 में, और ये युद्ध हुआ था मराठों और अफगानों के बीच में। तो यहाँ पर सही हो जाएगा ऑप्शन ए वाला, यानी कि अफगानों के, अफगानों को जो है हराया था मराठों ने, ठीक है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पानीपत का युद्ध जो तीसरा युद्ध था वो 1761 में हुआ था और ये मराठों और अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली के मध्य में हुआ था, जिसमें मराठों की हार हुई थी, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदहवां है हमारा कि लॉर्ड कर्जन ने 1905 में बंगाल विभाजन कर दिया, विभाजन किस वर्ष समाप्त हुआ? लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन किया था उन्नीस सौ हाँ, पाँच में, उन्नीस सौ पाँच में, और बंगाल विभाजन किस वर्ष समाप्त हुआ ये हमें यहाँ पर से बताना है। तो बंगाल विभाजन समाप्त हुआ था 1912 में, यानी कि ऑप्शन बी वाला बिल्कुल सही था। 1905 में बंगाल का विभाजन किया गया। उसके बाद आपका ये जो विभाजन था ये मतलब जुलाई के आसपास, जुलाई अगस्त में जो है ये विभाजन हुआ था, और आपका 6 अक्टूबर दो उन्नीस सौ पाँच को ये लागू हो गया था, ठीक है। 6 अक्टूबर 1905 को ये लागू हो गया था। उसके बाद जब काफ़ी विरोध प्रदर्शन हुए तो बंगाल विभाजन को वापस लिया गया। उन्नीस सौ 1911 में, और 1911 में वापस लेने के बाद 1912 में जो है ये पूरी तरीके से बंगाल विभाजन समाप्त हो गया था, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ से ध्यान रखिएगा, 1912 इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां है कि निम्न में से किन्हें गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु माना? तो ये तो सभी को पता होगा गांधी जी के जो राजनीतिक गुरु थे वो कौन थे। तो ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं ए बी सी डी। तो गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, यानी कि सी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही हो जाएगा। और गोपाल कृष्ण गोखले के जो राजनीतिक गुरु थे वो थे एम जी रानाडे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ से ध्यान रखनी होगी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलहवां है हमारा कि लाल कुर्ती दल संगठित किया गया था। लाल कुर्ती दल किस लिए संगठित किया गया था? पहला ऑप्शन है स्वतंत्र पख्तूनिस्तान बनाने के लिए, दूसरा ऑप्शन है पाकिस्तान का सृजन सुनिश्चित करने के लिए, तीसरा कथन है अंग्रेजों को निकालने के लिए और चौथा कथन है स्वतंत्रता के पश्चात भारत को एक साम्यवादी देश बनाने के लिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी वाला, यानी कि अंग्रेजों को निकालने के लिए। लाल कुर्ती दल संगठित किया गया था अंग्रेजों को निकालने के लिए, ठीक है। किसके नेतृत्व में किया गया था? खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में, ठीक है, गफ्फार खान। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां है कि निम्न वाक्यों में से कौन सा सही है, इनमें से कौन सा सही है? मध्य प्रदेश की सीमा पांच राज्यों से लगती है, लगती है, ये सही है कि गलत है? तो लगती है। मध्य प्रदेश की सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है। तो टोटल पांच राज्य हो गए, तो ये वाला कथन तो सही है, ठीक है। दूसरा कथन है कि भोपाल कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है। तो भोपाल कर्क रेखा के उत्तर में नहीं स्थित है, भोपाल कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है, ठीक है। तीसरा कथन है कि पंजाब राज्य सीमा कहीं भी जम्मू कश्मीर से नहीं लगती है। तो पंजाब राज्य की सीमा क्या जम्मू कश्मीर से नहीं लगती है? बिल्कुल लगती है, ठीक है। तो ये वाला भी गलत हो जाएगा यहाँ पर से। और क्वेश्चन ये दोनों गलत हो गए, ठीक है, क्योंकि ये कथन दोनों असत्य हैं। और तीसरा जो कथन है वो है अरुणाचल प्रदेश में कोई राष्ट्रीय पार्क नहीं है। क्या कोई नेशनल पार्क नहीं है अरुणाचल प्रदेश में? नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश में। एक है नामदफा नेशनल पार्क, एक है नामदफा नेशनल पार्क और दूसरा है मौलिंग नेशनल पार्क, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ मौलिंग नेशनल पार्क। ये दो नेशनल पार्क जो है आपको अरुणाचल प्रदेश में मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमसे बताना कि कौन सा सही है, तो ये वाला सही है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारहवां है कि टोडा एक जनजाति है जो निवास करती है। टोडा जनजाति कहाँ पर निवास करती है? सो टोडा जनजाति निवास करती है कहाँ पर? अरावली की पहाड़ियों पर, मध्य प्रदेश में, नीलगिरी की पहाड़ियों पर या विंध्याचल की पहाड़ियों पर। तो कहाँ पर करती है निवास टोडा जनजाति? नीलगिरी की पहाड़ियों पर, ठीक है। एक पशुपालक जनजाति है ये टोडा जनजाति और ये नीलगिरी की पहाड़ियों पर तमिलनाडु में जो है निवास करती है, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ से ध्यान रख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां है कि भारतीय मानक सम आई एस टी निम्नलिखित स्थानों में समय आई एस टी निम्नलिखित स्थानों में से किसके समीप से लिया जाता है? भारत का जो मानक समय है, मानक समय रेखा, वो कौन से स्थान को माना गया है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए वाला, यानी कि इलाहाबाद नैनी। ठीक है, भारत का जो मानक समय है वो इलाहाबाद के नैनी जो रेखा है वो इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरती है। ठीक है, और ग्रीनविच समय से जो ग्रीनविच माध्य रेखा है उससे जो है इसके बीच में कितना अंतर है हमारे और ग्रीनविच वाले जो रेखा है उसके बीच में, तो ये है साढ़े पाँच का अंतर। ठीक है, समय का जो है साढ़े पाँच घंटे का अंतर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बीसवां है हमारा कि सियाचिन ग्लेशियर विवाद का विषय है। सियाचिन ग्लेशियर किसके किसके बीच में विवाद है, विवादित है? पाकिस्तान और चीन के बीच में, भारत और चीन के बीच में, भारत और पाकिस्तान के बीच में, भारत और श्रीलंका के बीच में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी वाला, इनकी भारत और पाकिस्तान के मध्य में जो है विवादित है ये सियाचिन ग्लेशियर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां है हमारा कि भारत में किस राज्य में नागार्जुन सागर परियोजना है? भारत के किस राज्य में नागार्जुन सागर परियोजना है? ये ऑप्शन दिए गए हैं। तो भारत में जो नागार्जुन सागर परियोजना है ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। हालांकि ये आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के सॉरी आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बीच में आती है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि तेलंगाना में ऑप्शन हमें दिया नहीं था तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश सही हो जाएगा। ठीक है, अगर इनकेस अगर आपको आंध्र प्रदेश की जगह पर तेलंगाना ऑप्शन दिया रहता तो आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना पहले एक ही हुआ करते थे, तो इनका जो है अलग-अलग हो गए हैं अब। ठीक है, तो नागार्जुन सागर बांध जो है दोनों के बीच में स्थित है ये। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर बाईसवां है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। ठीक है, पहला कथन है कि फॉकलैंड द्वीप समूह हिंद महासागर में स्थित है, नामीबिया अफ्रीका अफ्रीका में स्थित है, निकारागुआ मध्य अमेरिका में स्थित है, यमन एशिया में स्थित है। तो इसका कौन सा सही हो जाएगा हमें ये बताना है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए वाला, यानी कि फॉकलैंड द्वीप समूह हिंद महासागर में स्थित नहीं है, ये अटलांटिक महासागर में स्थित है दक्षिण अमेरिका में। ठीक है, तो ये वाला कथन जो है यहाँ पर सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेईसवां है हमारा कि विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? चांदी सबसे ज़्यादा कौन से देश में होती है? तो सबसे ज़्यादा चांदी होती है मैक्सिको में, यानी कि ऑप्शन सी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। मैक्सिको के बाद नंबर आता है चीन का, उसके बाद नंबर आता है पेरू का। ठीक है, तो ऑप्शन सी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर चौबीसवां है कि बाकू किस लिए प्रसिद्ध है? बाकू किस लिए प्रसिद्ध है? सघन सघन रेल परिवहन जाल के लिए, गहन कृषि के लिए, खनिज तेल के लिए या विनिर्माण उद्योग के लिए। तो बाकू फेमस है अपने खनिज तेल के लिए, यानी कि ऑप्शन सी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। ठीक है, सबसे गहरे जो तेल के कुएं पाए जाते हैं वो बाकू में ही पाए जाते हैं।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौबीसवां है दोस्तों, ये हमारे आज की सीरीज़ का लास्ट क्वेश्चन है। सो आप लोग कमेंट करके अपने जो मार्क्स हैं वो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको कितने नंबर मिले हैं 25 में से। क्वेश्चन है कि विश्व में सबसे अधिक एल्युमिनियम उत्पादक देश कौन सा है? पहला कथन है चीन, दूसरा कथन है जर्मनी, तीसरा कथन है ईरान और चौथा कथन है भारत। तो विश्व में जो सबसे ज़्यादा जो एल्युमिनियम का उत्पादन होता है वो होता है चीन में, यानी कि ऑप्शन ई वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। सो ये थे आ, हमारे आज के क्वेश्चन और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कहीं पर कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।